Good morning students. Bryophytes में आज हम पढ़ते हैं Hepaticopsida. इससे पूर्व के लेक्चर में हमने ब्रायोफाइट्स के जनरल कैरेक्टर्स के बारे में पढ़ा था और साथ ही साथ हमने ये पढ़ा था कि ब्रायोफाइट को का वर्गीकरण किस प्रकार से होता है, ब्रायोफाइट के वर्गीकरण में को किसने दिया और इसके आगे डिफरेंट क्लासेस और ऑर्डर्स क्या हैं। आज हम इसका फर्स्ट स्टार्ट करते हैं Hepaticopsida. आइए जानते हैं इसके बारे में। ब्रायोफाइटा में के Hepaticopsida में जो मुख्य पादप है वो युग्मकोद्भिद या गैमेटोफाइट होता है। यह पादप पूर्णतया स्वतंत्र होता है, डॉर्सी वेंट्रल है यानी कि पृष्ठाधारी चपटा है और दो फॉर्म्स के अंदर हो सकता है, या वो थैलाब होगा या फिर पर्णिल थैलाब होगा, थैलॉइड और फॉलियोज टाइप का होगा। थैलॉइड फॉर्म्स के अंदर प्लांट बॉडी प्रोस्ट्रेट यानी कि भूमि के ऊपर शयान होती है, लोब्ड है और डाइकोटोमसली ब्रांच्ड या द्विभाजी शाखित होती है। इसकी वेंट्रल सरफेस पे जो लोअर वाली सरफेस है, जो अपाक्ष सतह है थैलस की, उस पर एक कोशिकीय अशाखित स्मूथ वॉल्ड और ट्यूबरकुलेटेड राइजोइड्स और स्केल्स पाए जाते हैं। मैंने आपको पहले बताया था कि राइजोइड्स टू टाइप्स के होते हैं, स्केल्स भी इस प्रकार से टू टाइप्स के होते हैं। तो स्मूथ वॉल्ड और ट्यूबरकुलेटेड टाइप के राइजोइड्स पाए जाते हैं और स्केल प्रेजेंट होते हैं। फॉलियोस फॉर्म्स के अंदर जो सेंट्रल एक्सिस है उस पर दो या तीन पंक्तियों में लीव्स प्रेजेंट होती हैं और इन लीव्स में मिडरिब नहीं पाई जाती। अगर हम आंतरिक संरचना के बारे में देखें, एनाटॉमिकली देखें, तो एनाटॉमिकली थैलस जो है बहुत सिंपल और कॉम्प्लेक्स दोनों ही टाइप का हो सकता है और जिसमें किसी भी प्रकार का कोई मैकेनिकल टिश्यू है वो प्रेजेंट नहीं होता। प्रकाश संश्लेषी कोशिकाएं यानी कि जो फोटोसिंथेटिक सेल्स हैं उनमें क्लोरोप्लास्ट पाया जाता है और इन क्लोरोप्लास्ट में पायरेनॉइड्स अनुपस्थित होता है। वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन की जो विधियां हैं वो थैलस के ओल्डर पार्ट्स के डेथ और डिके के कारण हो सकता है, या फिर उसमें एडवेंटिशियस ब्रांचेस पैदा होती हैं या गैमी बनते हैं जो विशेष प्रकार के ऑर्गन्स हैं और साथ ही ट्यूबर्स के द्वारा इनमें वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन होता है। प्लांट जो है Hepaticopsida में जो मेंबर्स आते हैं, जो प्लांट्स हैं, वो समथैलेसी या विषम थैलेसी दोनों ही प्रकार के हो सकते हैं। सेक्स ऑर्गन्स अधिकांशतः अपर सरफेस पे या डोर्सल सरफेस पर होते हैं और टर्मिनल पोजीशन पे होते हैं और ये इनका डेवलपमेंट एक स्तरीय इनिशियल से या सुपरफिशियल सिंगल इनिशियल से होता है। थैलॉइड लिवरवर्ट्स में सेक्स ऑर्गन्स या तो थैलस के अंदर एम्बेडेड होते हैं, जैसे कि रिक्शिया में हम आगे पढ़ेंगे, और या फिर इनमें ये वृंत युक्त होते हैं, स्टार्क्ड होते हैं, जैसे कि मार्केंशिया में। ये दोनों हम मेंबर्स हमारे सिलेबस में हम पढ़ेंगे। स्पोरोफाइट सिंपल या साधारण प्रकार का, सरल प्रकार का होता है, जिसमें केवल वैसे स्पोरोफाइट के तीन पार्ट्स होते हैं, फुट, सीटा और कैप्सूल। ये तीनों पार्ट्स जो हैं वो मार्केंशिया में पाए जाते हैं, लेकिन रिक्शिया में केवल कैप्सूल पाया जाता है। आर्चिस्पोरियम या स्पोरोजीनस सेल्स जो हैं ये एंडोथीसियम से डेवलप होती हैं, ये भी हम आगे पढ़ेंगे। Sporogenous tissue either forms only spore mother cells, जैसे कि रिक्शिया के अंदर केवल स्पोर मदर सेल्स ही बनाती हैं। It may become differentiate into fertile spore mother cells और and sterile elater mother cells. Marchantia के अंदर ये जो सेल्स हैं ये दो सेल्स में डिफ्रेंशिएट हो जाती हैं, फर्टाइल स्पोर मदर सेल्स जो कि आगे चल के स्पोर्स बनाती हैं और स्टीराइल इलेटर मदर सेल्स जो कि आगे चल के इलेटर्स बनाते हैं। ये मार्केंशिया में पाया जाता है, रिक्शिया में केवल स्पोर्स पाए जाते हैं। कैप्सूल्स में जो है वो स्टीराइल कॉल्यूमेला अनुपस्थित होता है और द ओनली स्टीराइल सेल्स जो है वो इलेटर्स होती हैं इनके अंदर। कैप्सूल का डेहिसेंस इरेगुलर और इनडेफिनिट टाइप का होता है और स्पोर्स जो है they give rise to gametophyte on germination. Germination के पश्चात स्पोर्स जो है वो गैमेटोफाइट या युग्मकोद्भिद का निर्माण करता है, करते हैं। क्लास अब हम पढ़ते हैं Hepaticopsida को, इस क्लास को कैसे आगे कितने भागों में डिवाइड किया गया। एंगलर ने Hepaticopsida को या हिपेटिसी क्लास को तीन ऑर्डर्स में डिवाइड किया। ये ऑर्डर्स हैं मार्केंशियल्स, एंथोसिरोटेल्स एंड जंजरमैनियल्स। अब हम पढ़ते हैं सबसे पहले ऑर्डर मार्केंशियल्स। इसके सामान्य लक्षण क्या हैं? मार्केंशियल्स में बॉडी थैलॉइड होती है, प्रोस्ट्रेट है, डॉर्सीवेंट्रल है, पृष्ठाधारी, श्यान, थैलस, डाइकोटोमसली ब्रांच्ड, द्विभाजी शाखित और नॉन लीफी होती है। मेंबर्स हाइड्रोफिलस होते हैं, यानी कि पानी के अंदर होते हैं, and grow in moist and shady habitat. Hydrophilous का मतलब होता है कि अट्रैक्शन टुवर्ड्स वाटर, ये मॉइस्ट, नम और छायादार स्थानों पर पैदा होते हैं, उत्पन्न होते हैं, या इनकी जो ग्रोथ है वो मैक्सिमम वहीं पर अच्छे से होती है। एयर चैम्बर्स और एयर पोर्स पाए जाते हैं। डोर्सल सरफेस की थैलस के ऊपर एयर चैम्बर्स या एयर पोर्स जो है वो प्रेजेंट होते हैं।
वेंट्रल सरफेस पर या लोअर सरफेस पर, थैलस की लोअर सरफेस पर राइजोइड्स और स्केल स्केल्स प्रेजेंट होते हैं। अगर हम आंतरिक रूप से देखें तो आंतरिक रूप से इंटरनली थैलस जो है वो डिफ्रेंशिएटेड होता है अपर या डोर्सल फोटोसिंथेटिक या प्रकाश संश्लेषी रीजन और वेंट्रल या लोअर या अपाक्ष जो सतह है वो स्टोरेज रीजन या ये हम कह सकते हैं संचयी संचयी क्षेत्र हम कह सकते हैं इसे। जो थैलस का डोर्सल साइड है उसमें फोटोसिंथेटिक फिलामेंट्स पाए जाते हैं जिसमें एयर चैम्बर्स भी होते हैं और एयर पोर्स भी होते हैं और नीचे का भाग जो है पैरेन्काइमेटस होता है और वो स्टोरेज के काम में आता है। Sex organs are either distributed on the dorsal surface, Riccia के डोर्सल सरफेस के ऊपर थैलस पाए जाते हैं या फिर वो डिस्टिंक्ट रिसेप्टिकल्स या स्टॉक्ड होते हैं या वृंत युक्त होते हैं। मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन को एंथ्रीडिया बोलते हैं और फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन को एन आर्चिगोनिया बोलते हैं। ये दोनों अलग-अलग चैम्बर्स में बनते हैं। एंथ्रीडिया एंथ्रीडियल चैम्बर में बनता है और आर्चिगोनिया जो है आर्चिगोनियल चैम्बर के अंदर बनता है और प्रत्येक चैम्बर में केवल एक सिंगल सेक्स ऑर्गन होता है। अब neck of the archegonium consist of vertical rows of neck cells जो है इसमें six vertical rows of neck cells पाई जाती हैं और कैप्सूल वॉल जो है वो सिंगल लेयर्ड होती है, यानी कि यूनिस्ट्रेटोस टाइप का कैप्सूल होता है। मार्केंशियल्स को आगे सिक्स फैमिलीज में डिवाइड किया गया है। ये सिक्स फैमिलीज हैं रिक्शिएसी, इसका मेंबर हमारे सिलेबस में है, रिक्शिया पढ़ेंगे हम, कॉर्सिनिएसी, टार्जियोनिएसी, मोनोक्लिएसी, मोनोकार्पेसी और मार्केंशिएसी। रिक्शिया, रिक्शिएसी का मेंबर रिक्शिया हमारे सिलेबस में है, ये हम पढ़ेंगे, और मार्केंशिएसी का मेंबर मार्केंशिया हमारे सिलेबस में है, ये हम पढ़ेंगे डिटेल में, हम इसके बारे में पढ़ेंगे। आइए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट मेंबर रिक्शिया। रिक्शिया का जो नाम है वो फ्लोरेंटाइन राजनीतिज्ञ, प्रसिद्ध राजनीतिज्ञ फ्लोरेंटाइन का जो थे वो पी एफ रिक्सी के सम्मान में रखा गया है। करीब 130 स्पीशीज हैं जो ट्रॉपिकल और टेम्परेट रीजन में पाई जाती हैं वर्ल्ड के। अगर हम सिस्टमेटिक पोजीशन देखें तो Bryophyta, Hepaticopsida, order Marchantiales, family Ricciaceae और मेंबर है रिक्शिया। हम देखते हैं कि संरचना इसकी कैसी होती है। ये प्लांट्स जो हैं वो Damp soil, moist and shady rocks, यानी कि जो नम मृदा पर पाए जाते हैं, छायादार ह्यूमिड प्लेसेस पे होते हैं और कुछ ऐसे हैं जो टेरेस्ट्रियल हैबिटेट में भी पाए जाते हैं। एक्वेटिक स्पीशीज हैं रिक्शिया फ्लुएटेंस और रिक्शिया आबुएंसिस। रिक्शिया आबुएंसिस ऐसी स्पीशीज है जो राजस्थान के माउंट आबू में नक्की झील पर तैरती हुई पाई जाती है। थैलस जो है वो ग्रुप्स में ग्रो करता है मॉइस्ट प्लेसेस पे मैट्स के रूप में और रोजेट फॉर्म ले लेता है। मैं भी आपको डायग्राम दिखाती हूँ आगे। ये देखिए, this is the rosette form. इस तरह से रोज की तरह से ये चटाई की तरह मॉइस्ट प्लेसेस पे इस तरह से फैल जाता है। गेमिटोफाइट फ़ेज़ जो है लाइफ साइकिल के अंदर प्रीडोमिनेंट होती है, क्योंकि मेन प्लांट बॉडी गेमिटोफाइट होती है, इसलिए आ, हम इसके बारे में पढ़ते हैं। प्लांट्स, ये मैंने आपको बता दिया कि इस तरह से ग्रो करते हैं। अब हम पढ़ते हैं इसकी एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी कि बाहर से देखने पर प्लांट्स जो है वो किस प्रकार से दिखते हैं, क्या इनकी स्ट्रक्चर है। यहाँ पर मैंने इसका फोटो खींचकर आपको दी हुई है, आप इसके बारे में पढ़िए। देखिए, ये मैंने आपको बताया कि थैलस ग्रुप्स में ग्रो करता है और नम स्थानों पर चटाई जैसी आकृति या रोजेट फॉर्म ले लेता है। एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी, प्लांट्स जो हैं ग्रीन होते हैं, प्रोस्ट्रेट है, प्रोस्ट्रेट यानी भूमि की सतह के साथ साथ श्यान भाग में ग्रो करते हैं। डॉर्सी वेंट्रली फ्लैटेंड होते हैं, यानी कि पृष्ठाधारी चपटे हैं, द्विभाजी शाखित होते हैं। ये देखिए, ये सब चीज़ें इसमें मैंने बता रखी हैं। प्लांट्स आर ग्रीन, प्रोस्ट्रेट, पृष्ठाधारी चपटे और द्विभाजी शाखित। ब्रांचेस वेज शेप्ड या लीनियर शेप में होती हैं। ये ये इस तरह से ये शेप दिखा रखी है। ब्रांच के दो बार डिवाइड होने से क्रॉस लाइक अरेंजमेंट हो जाता है। ये देखिए, ये द्विभाजी शाखित है, ये इस तरह से दिखा रखा है। ये ये देखिए इस तरह से थैलस के बार बार विभाजन से रोजेट फॉर्म बन जाती है और ये रोजेट फॉर्म जो है आरिशिया फ्रॉस्ट्रिस के अंदर पाई जाती है। ये इसका रोजेट हैबिटेट दिखा रखी है। ये इसकी डॉर्सल सरफेस है, डॉर्फेस डॉर्सल सरफेस के ऊपर ये इस तरह से रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स हैं। ये वेंट्रल सरफेस है, वेंट्रल सरफेस पे स्केल्स पाए जाते हैं, सेंटर में राइजोइड्स पाए जाते हैं। और अगर हम इसकी इंटरनल स्ट्रक्चर लेते हैं तो ये फोटोसिंथेटिक रीजन है और ये इसका स्टोरेज रीजन है जिसमें साइड्स पे स्केल पाए जाते हैं। ये यहाँ देखिए डायग्राम में, यहाँ मैंने ये देखिए यहाँ पे डायग्राम में नजर आ रहा है क्लियर। ये रोजेट फॉर्म है, ये डोर्सल सरफेस है, ये इस तरह से राइजोइड्स और स्केल्स हैं। ये एक तरह से इसका, ये ट्यूबरकुलेटेड राइजोइड्स होते हैं। ट्यूबरकुलेटेड राइजोइड्स होते हैं, मान लीजिए ये राइजोइड है तो इसके अंदर इम्प्रेगनेशंस होती हैं।
इस तरह से ये ट्यूबरकुलेटेड है। और जो स्मूथ वॉल्ट होते हैं वो सिंपल इस तरीके से होते हैं। ये इंटरनल स्ट्रक्चर है जिसके अंदर ये एपिडर्मल सेल है सबसे ऊपर, फिर ये फोटोसिंथेटिक फिलामेंट्स हैं और फिर ये इनमें क्लोरोप्लास्ट पाया जाता है। ये इसका स्टोरेज स्टोरेज रीजन है, स्केल्स और राइजोइड्स हैं नीचे। प्रत्येक ब्रांच के टॉप पर, शीर्ष पर एक नॉच होती है, खांच होती है। ये देखिए, ये है ना, इसके अंदर ग्रोइंग पॉइंट या वर्धन बिंदु प्रेजेंट होता है। डोर्सल सरफेस पे मीडियन लॉन्गिट्यूडनल, ये देखिए फरो होती है, मध्य अनुदैर्घ्य खांच होती है और वेंट्रल सरफेस पे स्केल्स और राइजोइड्स पाए जाते हैं। स्केल्स पर्पल कलर के होते हैं, ये थिन है, मल्टी सेल्यूलर है, परंतु सिंगल सेल्ड होते हैं। और राइजोइड्स जो है सबस्ट्रेटम पर अटैचमेंट के काम आते हैं, एक कोशिकीय हैं, ये स्मूथ वॉल्ट और ट्यूबरकुलेटेड दोनों ही प्रकार के होते हैं। थैलस की पुरानी पालियों में पुरानी जो पुराने वाले जो थैलस की जो पुराने पार्ट्स लोब्स हैं उन पर दो लेटरल रोज में स्केल्स लगे हुए होते हैं और एक्वेटिक एक्वेटिक स्पीशीज पे पर जो है वो स्केल्स या तो होते ही नहीं हैं या फिर बहुत ही हासित या डीजनरेट रूडिमेंट्री हम जिसे कहते हैं, इस प्रकार के होते हैं। ये एक्वेटिक स्पीशीज का दिखा रखा है। इंटरनल स्ट्रक्चर भी हमने साथ साथ कर ली। इंटरनल स्ट्रक्चर ये है कि थैलस की जो डोर्सल साइड है, ये मैंने आपको बताया, ये देखिए डोर्सल साइड ये अपर भी होती है और ये अपाक्ष भी होती है, इसे हम अपाक्ष भी कहते हैं। वेंट्रल साइड जो है, ये डोर्सल सरफेस जो है ये फोटोसिंथेटिक है और वेंट्रल साइड जो है ये स्टोरेज के काम आती है, पैरेन्काइमेटस होती है और स्टोरेज के काम आती है। सामान्यतः ये मैंने आपको ये स्ट्रक्चर बता दी है। अब ये देखिए कि रिप्रोडक्शन जो है वो वेजिटेटिव टाइप का होता है, हम इसे अलग से भी पढ़ेंगे। यहाँ भी मैं, क्योंकि ये सारा यहाँ पे लिखा हुआ है तो मैं आपको थोड़ा सा बता देती हूँ। वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन के बारे में मैंने आपको बता दिया, ये फ्रेगमेंटेशन के द्वारा हो सकता है, death and decay old thallus के कारण हो सकता है, अपस्थानिक ब्रांचेस के द्वारा हो सकता है, परसिस्टेंट एपाइसिस या चिरस्थायी शीर्ष जो होते हैं ये आ, सुरक्षित रहते हैं और नई फेवरेबल कंडीशन आने पे फिर से जर्मिनेट हो जाते हैं, ट्यूबर्स के द्वारा भी होता है और कुछ जो है वो राइजॉइड्स भी जो है वो परसिस्टेंट हो जाते हैं, इनके कारण भी वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन होता है और ये फेवरेबल कंडीशन में होता है। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन एडवांस्ड टाइप का है, ऊओगेमस टाइप का, जिसमें मोनोइशियस स्पीशीज भी हैं और डायोशियस स्पीशीज भी हैं। मोनोइशियस स्पीशीज में आती हैं रिक्शिया गेंगेटिका, Riccia crystallina, ये मोनोइशियस स्पीशीज हैं और डायोशियस ये हैं मोनोइशियस स्पीशीज। डायोशियस स्पीशीज कौन सी हैं? ये है रिक्शिया डिस्कलर एंड रिक्शिया फ्रॉस्टाई। ठीक है, रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स थैलस की डोर्सल सरफेस पर जो मीडियन ग्रूव है उसमें एक्रोपीटल क्रम में लगे हुए होते हैं, अग्राभिसारी क्रम में लगे हुए होते हैं और ये डोर्सल सरफेस पर एकल ही होते हैं, सॉलिटरी हैं और एम्बेडेड होते हैं। और एंथ्रीडिया एंथ्रीडियल चैम्बर के अंदर होता है जो कि ऑस्टियोल के द्वारा खुलता है और आर्चिगोनियम जो है वो आर्चिगोनियल चैम्बर के अंदर होता है और ये पूरी तरह से कवर नहीं हो पाता क्योंकि नेक का थोड़ा पार्ट जो है वो थैल, थैलस के बाहर की तरफ निकल आता है। This is all about external morphology and internal morphology of Riccia. इसके बाद आगे के लेक्चर में हम पढ़ेंगे कि रिप्रोडक्शन किस प्रकार से, रिक्शिया में रिप्रोडक्शन किस प्रकार से होता है। Thank you.